दोस्तों, आज हम लोग इस video में अपने फ़ोन के hotspot से किस तरह से एक desktop कंप्यूटर में नेट चलाया जाता है, फ़ोन के hotspot की सहायता से कंप्यूटर में अगर आपको इंटरनेट चलाना है तो उसके लिए आपको चाहिए होगा एक इस तरह का यूएसबी मिनी एडेप्टर। इस तरह का एडेप्टर आपको desktop कंप्यूटर के केस में ही ज़रूरत पड़ता है, और अगर आपके पास एक लैपटॉप कंप्यूटर है तो उसमें आपको इसका ज़रूरत नहीं पड़ेगा क्योंकि उसमें डायरेक्टली hotspots कनेक्ट हो जाता है। तो आज हम लोग सीखने वाले हैं कि इस तरह के फ़ोन से हम लोग किस तरह से hotspots ले करके अपने desktop कंप्यूटर में इंटरनेट चला सकते हैं। दोस्तों, इससे पहले हम लोग क्या करते थे कि अपने फ़ोन का इंटरनेट चलाने के लिए इस तरह का यूएसबी केबल चाहिए होता था हमें, और इसको हम लोग फ़ोन पे एक साइड डाल देते थे इस तरह से। उसके बाद दूसरी साइड जो है इसको हम लोग CPU cabinet के फ्रंट साइड या बैक साइड में जो पोर्ट दिया हुआ रहता है उसमें हम लोग कनेक्ट करते थे। उसके बाद अपने फ़ोन का यूएसबी थ्रेड ऑन करते थे, उसके बाद हम लोग अपने फ़ोन का इंटरनेट को अपने desktop पे चला पाते थे। लेकिन अब हमें इस तरह के केबल की कोई ज़रूरत नहीं है, और उसी चीज़ के लिए ये हम बना है यूएसबी मिनी एडेप्टर, जो WiFi के ज़रिए यानी कि hotspots के ज़रिए ही ये ऑप्शन प्रोवाइड हमें करता है कि हम लोग अपने फ़ोन का इंटरनेट को आसानी से desktop कंप्यूटर में चला सकें। तो ये सब कैसे होगा, चलिए हम लोग आज प्रैक्टिकली देखते हैं।
तो स्टेप बाय स्टेप करते हैं। तो Step 1 में सबसे पहले हम लोग WiFi adapter को इंसर्ट करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हमें अपने कंप्यूटर को ऑन करना होगा। चलिए हम लोग ऑन कर लेते हैं। और जब हमारा कंप्यूटर ऑन हो जाएगा तो उसके बाद हमें जो सबसे पहला काम करना है वो है WiFi adapter को इंसर्ट करना। तो चलिए इसको इंसर्ट कर लेते हैं।
CPU cabinet के फ्रंट साइड में या फिर बैक साइड में लगा लेंगे, और ध्यान रहे कि ये जब तक हमारे सिस्टम में लगा हुआ रहेगा तब तक ही हम लोग इंटरनेट चला सकते हैं। तो मेरे हिसाब से इसको पीछे साइड में डालना ज़्यादा बेहतर होगा क्योंकि इसको लगा के ही रखना पड़ता है। तो मैं आपको यहाँ समझाने के लिए फ्रंट साइड में लगा दिया मैंने। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस तरह का सिंबल देखने को हमें मिलता है कॉर्नर पे, जो कि थोड़ी देर में चेंज हो करके इस तरह का सिम कार्ड के नेटवर्क जैसा कुछ शो करने लगता है। तो जिसको क्लिक करने पर ये हमें कुछ इस तरह का इंटरफेस दिखाता है, जिसका मतलब है कि हमने WiFi adapter को अच्छी तरह से लगा दिया है। सेकेंड स्टेप में हम लोग ड्राइवर का इंस्टॉलेशन करेंगे। तो उसके लिए सबसे पहले हम लोगों को अपने सीडी ड्राइव का इस्तेमाल करना होगा। यहाँ पे सीडी डालना होगा, सीडी ड्राइव यहाँ पे होता है, लेकिन मेरे सिस्टम में ये अवेलेबल नहीं है। आपके सिस्टम में ये इस तरह से हो सकता है जहाँ पर आप WiFi adapter के साथ में जो सीडी मिला है उसको यहाँ पे डाल लेना होगा। और अगर आपके
सिस्टम में ये सीडी ड्राइव ऑप्शन नहीं है तो आप दूसरे के लैपटॉप से भी कॉपी पेस्ट कर सकते हैं। उसके बाद हमें यहाँ पे कंप्यूटर में आ जाना है, यहाँ पे सीडी ड्राइव का ऑप्शन मिलेगा, जिसको हम लोग जब ओपन करेंगे तो विंडोज़ ड्राइवर का एक इस तरह का सॉफ्टवेयर हमें मिलेगा, जिसको हम लोग सबसे पहले अपने desktop कंप्यूटर में पेस्ट करेंगे। तो उसके लिए हम लोग यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं राइट क्लिक करके, और यहाँ पे राइट क्लिक करके फिर से पेस्ट का ऑप्शन आएगा तो उसको पेस्ट कर देते हैं। उसके बाद यहाँ पे इसको हम लोग काट देते हैं फ़िलहाल। अब ये जो हमारा ड्राइवर कॉपी हमने किया है इसको हम लोग ओपन करेंगे। ओपन करने के लिए हम लोग डबल क्लिक करके इसको ओपन कर लेते हैं। तो उसके बाद हमें इस तरह का साइड में स्क्रॉल बार देखने को मिलता है, जिसको हम लोग अगर नीचे करते हैं तो यहाँ पे आप सेटअप करके एक सेटअप के नाम से यहाँ पे एक एप्लीकेशन लिखा हुआ एक सॉफ्टवेयर मिलेगा, जिसको हमें यहाँ से रन कराना है और इसको इंस्टॉल करना है। तो उसके लिए हम लोग सबसे पहले इसके ऊपर में राइट क्लिक करेंगे तो हमें ऑप्शन नज़र आएगा। तो यहाँ से आप राइट क्लिक करके यहाँ पे रन एज एडमिनिस्ट्रेटर कीजिएगा तो ये सॉफ्टवेयर आपके कंप्यूटर में इंस्टॉल होना चालू हो जाएगा। अगर आपके सिस्टम में भी मेरी तरह सीडी ड्राइव नहीं दिया हुआ है तो आप किसी दोस्त के लैपटॉप से ये सॉफ्टवेयर कॉपी पेस्ट करके ला सकते हैं और अपने सिस्टम में इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। उसके बाद हमें इस तरह से नेक्स्ट ऑप्शन मिलेगा तो नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाना है। उसके बाद ये पूरी तरह से इंस्टॉल हो जाएगा और यहाँ पे थोड़ी देर इंतज़ार करने के बाद आप देख सकते हैं इस तरह से कुछ दिखा रहा है यहाँ पे और सक्सेसफुली इंस्टॉल बोल के दिखा रहा है यहाँ, और फिनिश का ऑप्शन भी आ चुका है। और उसको फिनिश ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद में कुछ पॉपअप मैसेज यहाँ पे शो होता है, जिसमें लिखा हुआ है कि ड्राइवर सक्सेसफुली इंस्टॉल। तो ये सक्सेसफुली इंस्टॉल हो चुका है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप है अपने फ़ोन के हॉटस्पॉट्स और वाईफाई को ऑन करके पीसी से कनेक्ट करना। उसके बाद अपने फ़ोन के स्क्रीन को इस तरह से स्वाइप डाउन करने पर हमें यहाँ हॉटस्पॉट्स का ऑप्शन मिलता है, जिसको हम लोग ऑन कर सकते हैं। ऑन करने के बाद में इसको लॉन्ग प्रेस अगर हम लोग करेंगे तो यहाँ पे हॉटस्पॉट्स का नाम computer vistar और पासवर्ड गुरु वन टू थ्री फोर लिखा हुआ नज़र आ रहा है, जिसको हमें आगे कनेक्ट करते समय ज़रूरत पड़ेगा। उसके बाद हमें मोबाइल डाटा अगर ऑन नहीं है तो उसको ऑन कर लेना होगा और हमारे पीसी में जो ये ऑप्शन है इसको क्लिक करने के बाद हमें यहाँ हॉटस्पॉट्स का नाम नज़र आ जाएगा। यहाँ पे हमारा computer vistar का नज़र आ रहा है, जिसको हम लोग यहाँ से कनेक्ट करते हैं। कनेक्ट ऑप्शन में क्लिक करने पर यहाँ पे पासवर्ड का ऑप्शन हमें मिलता है, जिस पे हम लोग पासवर्ड डालते हैं। तो हमारा पासवर्ड था गुरु वन टू थ्री फोर। तो चलिए इसको डाल करके हम लोग ओके बटन पे क्लिक करते हैं और उसके बाद थोड़ा देर इंतज़ार करते हैं। इस तरह का डायलॉग बॉक्स अगर आपको देखने को मिलता है तो समझ लीजिए कि आपका internet connection हो चुका है। अब हम लोग चेक करते हैं कि हमारा वाकई क्या internet connection हुआ है कि नहीं। तो उसके लिए सबसे पहले हम लोग अपने नेक्स्ट स्टेप की ओर चलते हैं, जहां पर हम लोग अपने internet connection को चेक करेंगे।
कनेक्शन प्रॉपर हुआ है कि नहीं उसके लिए हम लोग यहाँ पे मोजिला फायरफॉक्स को ओपन कर लेते हैं, जहाँ पे न्यू टैब ले करके यहाँ पे फ्री जॉब अलर्ट टाइप करते हैं और इंटर बटन प्रेस करते हैं। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि ये हमारा इंटरनेट चलना चालू हो चुका है। अब हमारा नेक्स्ट स्टेप है कि विंडोज़ 8 वालों के लिए कि विंडो 8 में इस तरह का WiFi adapter जब हम लोग इंसर्ट करते हैं तो हमें कोई सॉफ्टवेयर को उसके साथ में इंस्टॉल करने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ती है। बस इस तरह के WiFi adapter को हम लोग जब इंसर्ट कर देते हैं तो विंडो 10 में ये डायरेक्टली कनेक्ट हो जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं एक गोल सा सिंबल नज़र आ रहा है, इसको हम लोग क्लिक करेंगे तब यहाँ पे एक वाईफाई ऑप्शन शो करने लगता है। इसको क्लिक करने पर हमारा यहाँ computer vistar का ऑप्शन नज़र आ रहा है। तो इसको हम लोग सिंपली यहाँ पर जब कनेक्ट करेंगे तो फिर से यहाँ पे पासवर्ड मांग रहा है, जिसको हम लोग यहाँ पासवर्ड टाइप करने के बाद में यहाँ नेक्स्ट बटन पे क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे नेक्स्ट बटन क्लिक करने के बाद में यहाँ अलाउ करने का ऑप्शन मिलता है, तो उसको हमें सिंपली येस ऑप्शन में क्लिक कर देना है। और यहाँ आप देख सकते हैं कि ये इस तरह से कनेक्ट हो चुका है हमारा इंटरनेट, तो जिसका मतलब है कि ये पूरी तरह से अब हम लोग इस पर नेट चला सकते हैं।
तो इस तरह से दोस्तों आपने देखा कि एक छोटे से WiFi adapter के ज़रिए आप अपने desktop कंप्यूटर में बड़ी ही आसानी से hotspot की सहायता से वाईफाई ले करके इंटरनेट चला सकते हैं। उसके लिए आपको किसी प्रकार के कोई केबल की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर आपको इंटरनेट चलाने के लिए बार-बार केबल का इस्तेमाल करना अच्छा नहीं लगता है तो आप इस तरह के WiFi adapter को ज़रूर से ले सकते हैं, जो कि आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद हो सकता है। तो आज के video में बस इतना ही। मैं मिलता हूं आपसे नेक्स्ट video में। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए और अपने pc का भी ख्याल रखिए। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में।